Hello everyone, welcome to our YouTube channel. यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा एसबीआई की तरफ से रिक्रूटमेंट होने जा रही है, कई सारी वैकेंसीज यहाँ पर निकली हैं। हम वही सारी डिटेल्स हम डिस्कस करेंगे, बस आपको video को लास्ट तक देखना होगा। अगर आप ग्रेजुएशन कर चुके हो या फिर Final ईयर में हो तो ये आपके काम की video है, आप तभी देखना, वरना आप इस video को स्किप कर सकते हो। यहाँ पर हम स्टार्ट करेंगे video की बेसिक डिटेल्स, और उससे पहले आपको बताना चाहूँगा इसकी प्रिपरेशन करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। हमारे चैनल की बात करें जेके लेटेस्ट इन्फो, वहाँ पर हम जेके बैंक की प्रिपरेशन करवा रहे हैं और इनका उनका सिलेबस सेम ही रहने वाला है। हम पहले इस फॉर्म की बात कर लेते हैं, जो भी इंपॉर्टेंट डेट्स हैं पहले हम वो डिस्कस कर लेते हैं। अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हो आप 14 नवंबर से स्टार्ट कर सकते हो। 14 नवंबर से आप ऑनलाइन अप्लाई करना स्टार्ट कर सकते हो और लास्ट डेट क्या है, फोर्थ December तक आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। अगर हम बात करें प्रीलिम एग्जामिनेशन की तो आपके थर्ड वीक में जो है December के थर्ड वीक से आपके जो एप्लीकेशन प्रीलिम्स एग्जामिनेशन की कॉल लेटर होते हैं, एडमिट कार्ड होते हैं, वो आप डाउनलोड करना स्टार्ट कर सकते हो। और आपका प्रीलिम्स होगा कब, आपका एग्जाम होगा कब, थर्टी फर्स्ट December ट्वेंटी ट्वेंटी, फिर second fourth fifth fifth January twenty twenty one, मतलब एंडिंग December और स्टार्टिंग जनवरी में आपका प्रीलिम्स का एग्जाम होगा। फिर मेन एग्जाम कब होगा, वो जनवरी में होगा, फरवरी में होगा, और उसके बाद इंटरव्यू वगैरह वो बात की बात है। पहले आपका फोकस किस पे, प्राइमरी प्राइमरी फोकस आपका रहना है इस चीज़ पे जो आपका एग्जाम होना है थर्टी फर्स्ट December को या फिर जनवरी के स्टार्टिंग में, और इसी से कुछ रिलेटेड सिलेबस जो आपका मेंस में भी रहता है, वो बातें बात की हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स आपको यहाँ पर समझ आ चुकी हैं। आगे हम बात कर लेते हैं, यहाँ पर वैकेंसीज़ की बात करेंगे। एस जनरल की बात, अगर टोटल वैकेंसीज़ की बात करें, टोटल यहाँ पे टू थाउजेंड वैकेंसीज हैं। टोटल वैकेंसीज की तरफ देखो टू थाउजेंड है, जनरल के लिए एट वन जीरो वैकेंसीज हैं। आगे चलते हैं, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर कहा गया अगर आप ग्रेजुएट हो तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, और वो स्टूडेंट जो अभी Final ईयर में हैं या फिर फाइनल सेमेस्टर में अपने ग्रेजुएशन के, वो भी इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। बस कंडीशन ये है कि उनका जो ग्रेजुएशन वगैरह है वो थर्टी फर्स्ट December या थर्टी फर्स्ट December से थर्टी फर्स्ट December या फिर थर्टी फर्स्ट December से पहले पहले उनकी ग्रेजुएशन अगर कंप्लीट हो जाती है तो वो अप्लाई कर सकते हैं। इतना आपको समझ आ गया, यानी कि अभी तक आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं है बट थर्टी फर्स्ट December से कंप्लीट हो जाती है तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। इतनी बेसिक डिटेल्स आपको समझ आ गई होंगी। यहाँ पर कुछ और एज लिमिट की बात करें, ट्वेंटी वन ईयर्स से लेकर थर्टी ईयर्स तक की एज लिमिट होनी चाहिए। बाकी रिलैक्सेशन भी है, आपके सामने स्क्रीन में आप सब, आप सब कुछ देख सकते हो। और डिटेल हम डिस्कस करेंगे, एग्जाम का पैटर्न कैसा रहेगा वो सब कुछ डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर जैसे सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एग्जाम के पैटर्न की बात कर लेते हैं। जैसे जेके बैंक आपको बताया ना मैंने, इंग्लिश लैंग्वेज प्रीलिम्स की बात करें, एप्टीट्यूड और Reasoning. इंग्लिश हमारी क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं, थर्टी क्वेश्चन रहेंगे। फिर से बताऊंगा, चैनल जो हमारा वो जेके लेटेस्ट इन्फो है, जेके लेटेस्ट इन्फो चैनल पे प्रिपरेशन करवाई जा रही है आपको। इंग्लिश हमारा स्टार्ट हो चुका है, Reasoning भी हमने आज स्टार्ट कर दिया है। थर्टी क्वेश्चन से आपके ट्वेंटी मिनट्स का टाइम मिलेगा। एप्टीट्यूड की बात करें थर्टी फाइव क्वेश्चन से ट्वेंटी मिनट का टाइम मिलेगा। Reasoning एबिलिटी की बात करें थर्टी फाइव क्वेश्चन ट्वेंटी मिनट्स का आपको यहाँ पे टाइम मिलने वाला है। इतना आपको क्लियर हो गया। फिर मेन एग्जामिनेशन आपके सामने सिलेबस ही है, फिर आपका डिस्क्रिप्टिव टेस्ट वगैरह रहेगा।
नेगेटिव मार्किंग की बात करें, नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे वन बाई फोर की रहती है। नेगेटिव मार्किंग कितनी है? वन बाई फोर की रखी गई है यहाँ पे। और उसके बाद हम बात करें एग्जामिनेशन सेंटर वगैरह आपको बता दूंगा। जो बेसिक सैलरी रहती है ना, स्टार्टिंग जो बेसिक पे रहती है वो twenty seven thousand six twenty रहती है। आगे चलते हैं और डिटेल्स हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस कितनी रखी गई है? सेवन फिफ्टी यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई है general E W S, E W S और ओ बी सी वालों के लिए। और एस सी कैटेगरी की बात करें या एस टी कैटेगरी की बात करें, पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स की बात करें, इनके लिए किसी भी तरह की एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर नहीं रखी गई है। आगे चलते हैं, यहाँ पर नंबर ऑफ चांसेस बताए गए हैं, किस किस को कितने चांसेस यहाँ पर मिलते हैं। उसके बाद हम आगे की और जो डिटेल्स हैं वो अप्लाई कर समझ लेते हैं। अप्लाई कैसे करना है, आप उनकी ऑफिशियल वेबसाइट में जाना है, वहाँ पे जाके अप्लाई कर सकते हो। और जितने भी डिटेल्स हम डिस्कस कर रहे हैं इनका लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप डिटेल में सब कुछ समझ भी सकते हो। यहाँ पर मैं आपको मेन मेन पॉइंट्स है वही समझा रहा हूँ। आगे चलते हैं, यहाँ पर डाउनलोडिंग क्वालिटी सबको मैंने बता दी यहाँ पे। और हम बेसिक डिटेल्स यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। एग्जामिनेशन सेंटर की बात करें, जैसे अगर हम बात करें जम्मू कश्मीर की तरफ हम आते हैं तो जम्मू कश्मीर कहाँ चले गए, यहाँ पे गया जम्मू कश्मीर। तो सेंटर कहाँ बन सकते हैं आपके? जम्मू, सांबा, श्रीनगर, यहाँ पे आपके सेंटर बन सकते हैं अगर आप यहाँ के लिए अप्लाई करते हो। इतना आपको समझ आ गया। और बाकी बेसिक गाइडलाइंस दी गई हैं, फोटोग्राफ कैसी होनी चाहिए, सिग्नेचर वगैरह के बारे में बताया हुआ है वो, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादातर मिस्टेक्स होती है ना, वो साइन वगैरह में होती हैं, ऐसी जगह पे आपकी मिस्टेक वगैरह हो जाती हैं, तो उनको अपने अवॉइड करना है। अब आपको नोटिफिकेशन को लेकर किसी भी तरह का डाउट होगा, आपने video के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछना है। Thank you, जय हिंद।